नेक नियत से काम नहीं कर सकती। दस साल पहले केंद्र सरकार में लाखों करोड़ के घोटाले करके Congress ने काली कमाई से अपनी तिजोरी भर ली थी, लेकिन अब दस साल से Congress केंद्र सरकार में नहीं है। ऐसे में Congress की तिजोरी खाली हो रही है और इसलिए जहां-जहां राज्य में Congress की सरकार है वहां के लोगों को ये Congress अपने राजनीतिक स्वार्थ के लिए गरीब से गरीब लोगों को लूट रही है। Chhattisgarh जैसे राज्य में से लूट चलाई जा रही है। यहां Chhattisgarh में भी Congress ने पिछले पांच साल यही किया है। और Chhattisgarh में कौन सा खेल चल रहा है? यहां के मुख्यमंत्री के बारे में कहा जाता है तीस टके कक्का, आपका काम पक्का। तीस टके कक्का, आपका काम तीस टके टक कक्का, आपका काम। ऐसे तीस टके कक्का वाली Congress सरकार को अब आपको बाहर का रास्ता दिखाना है। दिखाओगे ना? दिखाओगे ना? दोनों हाथ ऊपर करके बताइए, ये तीस टका वाला कक्का जाएगा ना? जाएगा ना? साथियों, Chhattisgarh में अथाह खनिज संपदा है। कोयला हो, लोहा हो। अब मुझे बताइए, ये सब मोदी प्रधानमंत्री बना उसके बाद आया है क्या? उसके पहले था कि नहीं था? लेकिन Congress ने आपको कभी इसका लाभ नहीं लेने दिया। ये मोदी है जिसने तय किया कि Chhattisgarh से जो खनिज निकलेगा उसका बड़ा हिस्सा इस इलाके में रहने वाले Chhattisgarh के लोगों को भी मिलेगा। जहां से निकलता है पहला हक उनका होगा। मोदी ने डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंड बनाया।
आपके हक के हजारों करोड़ रुपए यहां की सरकार को भेजे। इस पैसे से आपके घर के पास अच्छी स्कूल बने, कॉलेज बने, अस्पताल बने, लेकिन Congress के लोगों ने इस पैसे को भी लूट लिया। Congress की सरकार जब भ्रष्टाचार करती है तो सिर्फ राज्य का नुकसान नहीं होता, बल्कि हर परिवार का भी नुकसान होता है। आपके बच्चों के भविष्य को भी वो उजाड़ देते हैं। आपका कोयला है, लेकिन आपको बिजली पर्याप्त मिलती नहीं। वजह जानते हैं क्या है? Congress के लोग आपके कोयले में भी कमीशन खा रहे हैं।